हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? मैं हूं मोहित कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel msmohitbind। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे email id की। आप लोग को भी पता होगा एक टाइम था जब किसी भी फॉर्म को फिलअप करने के लिए या कहीं भी अपनी आईडी प्रूफ देने के लिए सिर्फ फ़ोटो, सिग्नेचर और बहुत होता तो एड्रेस प्रूफ लगा देने से काम हो जाता था। आजकल क्या है कि कहीं भी आप अगर किसी ऑफिस में भी जाइए तो हर एक फॉर्म में आपको एक कॉलम email id का मिलता है। लेकिन बहुत से ऐसे लोग होंगे जो email id नहीं बनाना जानते हैं। इनफैक्ट आप नई mobile ख़रीदते हैं तो भी सबसे पहले आपको उसमें email id डालना पड़ता है। बिना email ID का आप mobile को नहीं चला सकते, ये बात तो आपको भी पता होगा। तो सिंपली ढंग से चलिए मैं आपको आज बताऊंगा कैसे email id आप बिना से किसी से पूछे अपने mobile से ही बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हम आ गए अपने mobile की स्क्रीन पे। चलिए मैं आपको बताऊंगा कि आज कैसे आप mobile से email id बना सकते हैं। तो आपको सबसे पहले इसके लिए कुछ नहीं करना है, ठीक है। आप जीमेल ऐप खोल लीजिए, जो जीमेल google का होता है वो ओपन कर लीजिए। चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ देखिए ये जीमेल ऐप है। ठीक है, ये देखिए इस तरह जीमेल आपका खुल जाएगा। मान लीजिए अगर आप पहले से अगर gmail id इसमें कुछ नहीं डाले हैं तो यहाँ बोलेगा सीधे कि ईमेल create करें या गॉट ईमेल, वहाँ क्लिक करेंगे तो फिर वहाँ पूछेगा अगर आप पहले से email id डालें, आपको नया create करना है या नया इसमें email ID डालना है, तो आप यहाँ से ऊपर सैंडविच बटन यहाँ 3 लाइन है, यहाँ चले जाइएगा। उसके बाद नीचे आ जाइएगा स्क्रॉल करके और यहाँ सेटिंग में चले जाइएगा। ठीक है, सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी जितनी भी email id इसमें ऐड रहेगी इस mobile में आपको यहाँ पे शो करने लगेगी। तो आप इसमें फिर ऐड अकाउंट पे यहाँ है, ऐड अकाउंट के ऑप्शन पे आप क्लिक करिएगा। उसके बाद यहाँ देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, आप किस साइट पे मतलब अपनी email id बनाना चाहते हैं। ये देखिए आरकुट है, याहू है, ये सब अभी चलता है दोस्तों, लेकिन उतना नहीं है। पहले याहू बहुत ज़्यादा चलता था, आरकुट भी चलता था, हॉटमेल भी चलता था। आजकल पता ही आपको google का ही ज़माना, हर चीज़ में google ही है। तो आप सिंपली google पे क्लिक कर लीजिए। ठीक है, ये इस तरह कुछ प्रोसेसिंग लेगा। फिर उसके बाद देखिए पूछ रहा है वेरीफाई करने के लिए, मैं इसे वेरीफाई कर दे रहा हूँ। ठीक है, ये देखिए इस तरह वेरीफाई करने के बाद ये प्रोसेसिंग लेके इस तरह ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपके mobile में कोई email id नहीं रहेगी तो भी आप वहाँ पे जब बनाने के लिए ऑप्शन देगा तो वहाँ क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह ही आएगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए पूछ रहा है कि आपके पास अगर पहले से कोई email id है आपका तो आप यहाँ सिंपली डाल सकते हैं। ठीक है, तभी mobile में ऐड हो जाएगा, लेकिन हमें नया बनाना है। ठीक है, तो नया बनाने के लिए आपको सिंपली यहाँ create अकाउंट पे क्लिक कीजिए। ठीक है, अब देखिए पूछ रहा है कि मतलब my self, मतलब खुद के लिए पर्सनल बनाना चाहते हैं या बिजनेस के लिए। तो सिंपली लोग अपने लिए बनाते हैं, उसको आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। बिजनेस में ऐसा नहीं है कि बिजनेस में कुछ ज़्यादा है, बस थोड़ी ऑप्शन अधिक बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो आप इसको my self कर, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम पूछने लगा। ठीक है, चलिए मैं फर्स्ट नेम लास्ट नेम कुछ भी डाल लेता हूँ। ठीक है, देखिए मैंने अपना ही नाम डाल लिया है। ठीक है, मोहित कुमार। चलिए इसको नेक्स्ट कर देना है फिर।
फिर देखिए ये देखिए इस तरह डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ में आप कुछ भी डाल लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैं डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए जेंडर पूछ रहा है, आप यहाँ से मेल फीमेल जो भी आप चूज कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप फिर यहाँ से इसको नेक्स्ट कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद देखिए ये पूछ रहा है मतलब आप कोई अपना खुद से create करना चाहते हैं, ठीक है, या फिर यूज mobile नंबर, या आप यहाँ पर इस पर क्लिक करें आपको mobile नंबर डालना पड़ेगा, या अपने mobile नंबर आप ले लेगा ऑटोमेटिक, तो यहाँ पर फिर उसके बाद ऐसे कुछ अपने से create करके दे देगा। लेकिन आप चाह रहे हैं कुछ अपने से अलग बनाना तो आप यहाँ कुछ भी अपने से डाल दीजिए। चलिए मैं ऐसे ऐसे डाल के मैं देखता हूँ क्या देता है, ठीक है। देखिए मैं ऐसे अपने से फिलअप कर दिया हूँ, नेक्स्ट करता हूँ, देखता हूँ क्या बताता है। ये देखिए सिंपली ले लिया है। कई बार ऐसा होता है कि अगर वो पहले से कि कोई लिया रहता है या नहीं लिया रहता है तो आपको वहाँ 2-3 ऑप्शन दे देता है नीचे अपने से, वो बाई डिफ़ॉल्ट का। आप इसमें से आपको कोई पसंद आ रहा है तो आप यहाँ से चूज कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए मैंने डाला, सिंपली ले लिया है, तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद देखिए यहाँ बोलेगा आपको पासवर्ड create करने के लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे एक पासवर्ड create कर लीजिएगा, ठीक है। मैं चलिए मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ। यहाँ देखिए यहाँ कुछ भी मैं डालूंगा तो ये देखिए शो कर रहा है, यहाँ टिक पे से आप इसको हटा देंगे तो ये पासवर्ड शो नहीं करेगा, ठीक है। चलिए मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ कुछ भी, ठीक है। ये देखिए मैं पासवर्ड डाल लिया। पासवर्ड डालने के बाद आपको फिर से यहाँ नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट हो गया। पूछ रहा है जैसे देखिए ऐड फ़ोन नंबर। कई बार ऐसा होता है जैसे आपको लगता है आपकी email id कोई चुरा सकता है या फिर कोई दूसरा ओपन कर सकता है, तो आप इसमें नंबर भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करके नंबर ऐड कर सकते हैं। सिंपली मैं इसको स्किप कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए कुछ इस तरह बन के आ जाएगा। ये मेरा email id बन गया है, ठीक है, msmohitbindms@gmail.com, ठीक है। आप यहाँ से फिर इसको नेक्स्ट कर दीजिएगा, ठीक है। ये देखिए कुछ तरह प्राइवेसी एंड टर्म्स है, ये तो पता ही दोस्तों हर ऐप का होता है। ये बिना इसको किए आप आगे नहीं बढ़ सकते, लेकिन फिर भी आपसे करवाना चाहते हैं कि नहीं आप एग्री करिए कि भाई मैं एग्री करता हूँ। जैसे इंश्योरेंस का पेपर होता है उसमें क्या लिखा रहता है पता नहीं, इतना मोटा, लेकिन इसको कोई पढ़ता नहीं है, लेकिन आपकी मजबूरी है कि अगर आप पढ़ भी लेंगे तो भी आपको एग्री करना ही पड़ेगा। एग्री करेंगे तभी आप आगे जाएंगे, नहीं तो नहीं जाएंगे। चलिए मैं इसको एग्री कर देता हूँ। ये इस तरह कुछ प्रोसेसिंग ले रहा है ऊपर देखिए। ये देखिए email id बन के तैयार हो गई। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब आप यहाँ से इस पर क्लिक कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ देखिए दो आईडी आपको दिख रही है, देखिए ऊपर देखिए ये एक ऊपर है, ठीक है, और ये देखिए एक नीचे email id है, ठीक है। तो ये देखिए email id बन के तैयार हो गई। आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ से ये देखिए google की तरफ से आपको मैसेज आ जाएगा, ठीक है, न्यू अकाउंट का। ये देखिए इस तरह आप सिंपली वैसे भी आप एक mobile में कई email id चला सकते हैं। आप यहाँ से फिर उसी तरह अगर आपको दूसरा email ID add करना है तो फिर यहाँ से जाके फिर यहाँ सेटिंग में जाके फिर उसके बाद ऐड अकाउंट में यहाँ देखिए 2 शो लगा करने। शुरू शुरू में आप देखे होंगे तो एक ही शो कर रहा था। तो इस तरह दोस्तों email id आपकी create हो गई है। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।